अबदपुरी सम प्रिय नहीं सोवू या प्रसंग जा नहीं कोवू यानि अयोध्या से अधिक प्रिय मेरे लिये और कोई नहीं ये प्रसंग हर कोई नहीं जानता है और भायों बेनों अयोध्या को भग्मान राम के ही अनुसार उनकी प्रियनगरी के रूप में प्रस्तुत करने का दाहे तो ये डवल इंजन की सरकार पूरी प्रतिबदता के साथ निर्वहन करने के लिए तैयार है और पिछले साडे नौ वर्ष से प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रतों में पुरे देश में और उत्तर प्रदेश में पिछले छै साड़े छाड़े वर्ष से जिन कारिक्रमों को हम लोगों ने यहां पर प्रभावी दंख से लागू करने का कारे किया है वे सब भी आपके पास है वह योवे नो जिस अयोध्या के बारे में भगवान ने स्वयम कहा हो जन भूमिमम पुरी सुहावनी उत्तर दिसिबह सर्जू पावनी यानि इस अयोध्या धाम की महमा को प्रभू अपने स्री मुक्से का रहे हो उस अयोध्या धाम के लिए कुछ भी योगदान दे देना ये जन्म और जीवन दोनों को धन्य करने जैसा होगा और भायो बेनों उसी जन्म और जीवन को धन्य करने के लिए ये जन्ता जनारदन भी पूज्य संत जन्द भी महमाहिम राज्यपाल जी भी और सरकार के मंत्री और अधिकारी गण भी यहाँ पर उपस्तित हो करके मुझे बहुत प्रिय हैं वायो बेनो अगर प्रिय है तो हमारा क्या काम है हमारा भी तो कोई दाहित तो बनता है अयोध्या वासियों को मैं इस बात के लिए अस्वस्त करता हूं कि डबल इंजन की सरकार विकास के कारियों के लिए रयोध्या को दुनिया की सुंदर तम नगरी बनाने के लिए जिसका शुरूप उभर रहा होगा जिसका एक जलक आप देख रहे होंगे और पिछले छे बार के विपोट्सों के कारिक्रम का पैड़ाम आज आपको योध्या में इस विकास के इस मूर्त स्वरूप को और भगवान राम के भव्य मंदिर को देख करके भी ऐसास हो रहा होगा हमारे पूर्वजों ने दीब प्रज्वलन और खांकित करने के लिए हमारे यहां इसको एक धार्मिक कर्मकांड के साथ और आयूजों के साथ जोड़ा गया और उसके पैड़ाम आज यहां पर देखने को मिलना हैं लेकिन अधियावाश्यों की जम्यदारी भी बनती है जब भगवान राम राम लला अपने भव्य मंदिर में विराजमान होने के लिए स्वेम आ रहे हैं पांसो वर्सों का एक लंपा इंतचार कितनी सोभा के साली हमारी पीड़ी है पुझे संतों ने राजा महराजाओं ने योद्धाओं ने बीर योद्धाओं ने अनेक उद्ध लड़े और वायोबेनों यहां पे विस्व हिं शंगल जी के नित्रतों में पुझे संतों ने आपी संगाचारे स्वामी संतान संतानन्ची महराज रहे हो प्रामंस रामचंदरदाजदी महराज रहे हो स्वामी बामदेव जी महराज रहे हो या फिर गोरक इसमीड आपरमपरा चाहिवा पुझ atrás दिक TEDनाज जी महराज अपना के कारिक्रम को हर हाल में होना है और आजो साकार हो रहा है तो साकार होने के लिए अयुद्ध्यावास्यों को जिस अयुद्ध्यावास्यों के बारे में भगवान ने स्वयम कहा अतिप्रिया मोही इहां के वासी तो उस अयुद्ध्यावास्यों की जम्यदारी भी बनत है ऐसे ही वगवान राम के 22 जन्वरी के अपने मंदिर में विराजमान करने के लिए जब प्रधान मंत्री जी आएंगे तो अयुद्या वाज़ियों को स्वागत की तैयारी उसी प्रकार की तैयारी के लिए अपने आपको तैयार रखना हुआ आप सब तैयार है सबी लोग तैयार है जैजै सिता राम सबी लोग तैयार है भईयों बेनों भगवान राम का याद रखना भगवान राम का राम लला का भव्य मंदिर का निर्मान होना और राम लला का अपने भव्य मंदिर में विराजमान होना इस राम राज्य कि इस अभार चिला को पुष् करना है जिसे प्रधानमंत्री जी ने पिछले शाड़े नौव वर्स के अंदर भारत के अंदर स्थापित किया है रामराज्य दैहिक दैविक भौतिक तापा रामराज नहीं काहों व्यापा सब नर करही परस पर पिरिती चलही स्वधर्म नियत सुत नीती वयोबेनों दैहिक दैविक और भौतिक तीनों प्रकार किताब चाईवह कोई आबदा हो कोई दैवी आबदा हो आतंग बात की समस्या हो नकसल बात की समस्या हो हिंसक जानवरों की समस्या हो या फिर किसी भी प्रकार की दुख और दलिद्र सारिक और मांसिक पीड़ा हो इन सबसे मुक्ति एक ऐसी विवस्था जो हर व्यक्ति को खुसाली के मार्ग पर आगे ले जा सके हैं हिर गरीबों के लिए चोंज़क शलाय बनी हर घर में सचले बनगया हर गरीब के लिए आवास की विवस्था हो गई परगरीब को विद्दुत की कनेक्शन میल गये हर गरीब के घर वे सभी सुवधाएं और अपने और पराये का आभास वायोवेनों तब होता है जब यक्ति संकट में होता है हमने पहले दिपॉट्सों को पुरी बव्यता के साथ एक नहीं उचाई तक पहुचाते रहे लेकिन अगले तीन वर्स हमारे ले कठिन थे जब करोना महामारी ने आघेरा था लेकिन तब भी हमने दिपॉट्सों के कारिक्रम को बाधित नहीं होने दिया और हम तो आब आ रही हैं मानने राज्यपाल महदैबीस हर कारिक्रम में भागिदार बनती थी कितनी भवज़ता के साथे सभी कारिक्रम होते थे और उस समय फ्री में टेस्ट फ्री में उप्चार फ्री में वैक्सीन दुनिया के अंदर वैक्सीन फिरी में देखर के करोना जैसी दुनिया की इस सदी की सबसे बड़ी महमारी को ऐसे समाप्त क्या प्रधान मंत्रीची ने जैसे छू मंतर होकर के एकदम वैक्सीन रामबान साबित हो गई भारत का वैक्सीन सबसे प्रभावी हुआ मातर नो महिने के अंदर वैक्सीन बन जाना आज तक कभी नहीं बन पाया अकेले भारत ने बना के दिखाया ये नित्रत्तो का गुण है और भायो बेनों यही नहीं इस दोरान कोई भुकमरी का सिकार भी नहों अगर रामराज्य की बात कर रहे हैं जाती मत और मजभ के आधार पर नहीं सर्वे भौनतो सुखिना सर्वे संतु निरामया के भाव के साथ कारे करेंगे सब का साथ और सबके विकास के भाव के साथ जो कारे किया वह पेढ़नाम भी हमारे सामने 80 करोड़ लोगों को पिछले तीन वरसों से फिरी में रासन और अगले पांच साल तक भी फि और उसी भगवान राम को आदर समान करके आज एक बार फिर हम सब अयोध्या में आये हैं अयोध्या वास्यों की जम्यदारी और ज्यादा बन रही है आतित्य सेवा का अथित्य देवों भौकाई पवित्र अभियान के साथ हमें जुड़ना है याद रखना अयोध्या में जितने प्रेटक और सरवालू वरसमान में आ रहे हैं, बाइस जनवली के बाद यानि मकर संकांती के बाद इसकी संध्या इससे दस बुझा होने जारही है और मैं तो आभारी हो यहाँ के सभी पुझ्य संत।ों का यहाँ के जन प्रस्मिघियों का यहां के ब्यापारियों क यहां के नागरिकों का समाद से जुड़ेवे अलग-अलग सब्के का जिन्होंने विकास के मार्ग में कोई बाधा नहीं आने दीढ़ish, कोई भी कहा कि नई अयोध्या उपेक्सित थी, अब अयोध्या उपेक्सित नहीं होगी, राम लला आ रहे हैं, राम लला के आने के पहल अयोध्या भव्य बन जानी चाहिए दुनिया की सबसे सुन्दर्तम नगरी बन के रूप में आ जानी चाहिए और भायो वेनों इसी का प्रिणाम है कि 30,500 करोड उपे से दिक की प्रयोजनाएं एक साथ अयोध्या में उतरती भी दिखाई दे रही है इस औसर पर मैं एक बार पुरे प्रदेश वास्यों को विपावली की सुपकामनाई देता हूं बदहाई देता हूं विपत्सों को हम अपने स्वयं के आनंद के ले तो लें अपने पारवारिक आनंद के साथ साथ अगर हम समाज को भी उसके साथ जोड़ने हैं विपत्सों का आयोजन ही समाज के हर सब्सक्राइब को जोड़ने कायोचन है और भगवान ने यहीं तो किया था अयोध्या से गए निसादराज को गले लगा लिया जंगल में गए चित्रकूठ में गए रिशी मुन्यों के आश्त्रमों में जाकरके उन्हें अभय होने के लिए एक संकल्प लेकरके बढ़े और संकल्पता निश्चरहीन करो मही भुझ उठाए प्रणकीन और भायोवेनों राक्सस विहीन कर दिया इस धरती को बड़े-बड़े राक्सस थे उनके बाद बड़ी-बड़ी पीमे थी बड़े-बड़े उनके पास सेनाय थी सब स्वहा हो गए और भायोवेनों जंगल में उन्होंने माता सबरी के भी जूठी बेर खाये बनवाश्यों को गिरवाश्यों को गले से लगाया चामवंत भी हुन्मान भी अंगद भी सुग्रीव भी उनके मित्र बने मरसी अगस्त का भी आश्रीबाद लिया से तुबंद का निर्मान भी किया और अयोध्या आगमन पर रामराज्य की आधार सिला की नियू को रख करके दुनिया की सबसे आधर्स विवस्ता की रूप में किसी एक विवस्ता को दुनिया आज भी मानती है वर रामराज्य की व बायो बेनो उत्तर प्रदेश में अयोध्या में आज 54 देशों के एमबेज़र्स और राजनाइक आ रहे हैं। खुशी देर में उनका आगमन होने जा रहा है। वे दिपोट्सों के साक्सी बनेंगे, सर्यू आर्थी के साक्सी बनेंगे। और अयोध्या किस भबेता का उलोकन अपने आखों से करेंगे। और सचमुच अयोध्या वास्यों का अविनंदन भी सौसर पर करने का एक सोभा कि हम सब को प्राप्त होगा। और इसलिए 22 जनवरी के इस महत्तों के लिए हम सब तैयार अभी से तैयारी सुरू करें। यह हम सब का अपना आयोध्या वास्यों का संतों का हर ब्यक्ति पूरे प्राणपन के साथ जुड़ करके, सिराम जनभूमी तीर्थ जेतर ट्रस्ट के साथ मिल करके, सरकार के साथ म हम चुड़ेंगे, वायोबैनों हमारी अयोध्या दुनिया की सुन्दर तम्रगरी के रूप में स्तापित होगी, और इस विश्वास के साथ मैं आप सब को एक बार फिर से अपनी मंगल कामना देता हूं, दिपावली की हिर्दय से बधाई देता हूं, अपनी सुपकामना देता हूं, और मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर के, प्रभुसी राम के भावनाओं के अंडूप, उनके आदर्सों के अंडूप, अयोध्या को और उत्तरब्रदेश को बनाने के इस लक्स की दिसामें अग्रसर होंगे, मैं एक बार फिर से आज के इस कारिकरम में माहम से स्वागत और अविनंदन करते हुए, अपनी बाणी को यहीं पे वराम देता हूं, जैजैस्टीता राम, जैजैस्री राम बहुत बहुत भन्यवाद माननी मुख्यमंत्री महोदय और आज एक हिंदी के राष्ट्री समाचार पत्र में माननी मुख्यमंत्री का एक लेख छपा था और लुड है।